Javelin throw में मेंस में नीरज चोपड़ा भारत की तरफ से पदक के सबसे बड़े दावेदार हैं। इंडियन विजिटर्स पर फिनलैंड सरकार द्वारा लगाए गए ट्रैवल रेस्ट्रिक्शंस के कारण इस महीने के कुओर्टेन गेम्स में उनका खेलना मुश्किल लग रहा है। कुओर्टेन गेम्स 26 जून को होने वाली एक दिवसीय एथलेटिक्स मीट है। 2018 जकार्ता एशियाई गेम्स के चैंपियन चोपड़ा को पिछले हफ्ते फ्रांस जाने के लिए वीजा मिला था। सूत्रों का कहना है कि यह डाउटफुल लग रहा है क्योंकि चोपड़ा को फिनलैंड सरकार से कुओर्टेन जाने करने की मंजूरी नहीं मिली है। हालांकि वो 22 जून को स्वीडन में कार्लस्टेड ग्रां प्री में भाग लेंगे। नीरज फ्रांस में 10 दिनों के लिए क्वारंटाइन में रहेंगे। हालांकि यह कड़ा नहीं होगा। वो दिन में तीन चार घंटे अकेले प्रैक्टिस कर सकेंगे। फ्रांस में क्वारंटाइन खत्म होने के बाद वो स्वीडन जाएंगे। वो वहीं से टोक्यो जाएंगे या भारत आकर इस पर अभी फैसला नहीं हुआ है। मार्च में चोपड़ा ने पटियाला में डोमेस्टिक मीट के दौरान अपने National Record को अट्ठासी दशमलव शून्य सात मीटर का थ्रो करके सुधार किया था। इंटरनेशनल जनवरी 2020 में सतासी दशमलव आठ छह मीटर के थ्रो के साथ नेशनल चैंपियन ने दक्षिण अफ्रीकी डोमेस्टिक टूर्नामेंट में Tokyo Olympics गेम्स के पिचासी मीटर के क्वालिफाइंग मार्क को बेहतर बनाया। तब से उन्होंने महामारी के कारण किसी भी इंटरनेशनल कंपटीशन में भाग नहीं लिया है।